तो हें गाइस वेलकम टो अन्बोक्स टो और आम बैक विद मैंना थार वीडियो तो आज के इस वीडियो में मैं आपको आतने माला हूँ सायमी MIA3 के बारे में जो कि बहुत ज़्यदा इंप्रोब स्मार्टफोन होने बाले है और जो डिवाइस होने वाले कैमेरा सेंट्रिक होगा उसके साथ आपको Android 1 प्रोग्राम देखने को मिलेगा तो ओबार जो डिवाइस का इंटर्फेस होने बाले बहुत ज़्यादा क्लीन और बहुत ज़्यादा स्मूथ देखने को मिलेगा उसके साथ आपको बैक साइड में टीपल कामेरा सेटाप फ्रॉन में वाइड़ तो सब सहले बात को इस स्मार्टफोन का डिजाइन के बारे में बैक साइड पॉपर लिग ग्लास पिनिस का देखने को मिलेगा और ड्वेल तोन कलर उप्शन में स्मार्टफोन लांच होगा उसके साथ आपको टीपल केमेरा सेटाप और रियर मांट फिंगर पिन सेंसर दे आप देखने को मिलेगा और बेजल चेंज होगा बहुत ज़्यादा कम देखने को मिलेगा तो डिजाइन और बील क्वालेटी बहुत ज़्यादा फ्लैक्सिब लेवल का होने वाला इस स्मार्टफोन के अंदर तो आप बात करें स्मार्टफोन का कुछ पेस्विकाशन के ब aspect ratio की बात करो तो आपको 19.5 is to 9 का aspect ratio देखने को मिलता है, तो totally आपको H2S डिस्प्ले स्मार्प्रोन में देखने को मिलेगा, तो आप किसी भी गेम को enjoy कर सकते हो, किसी भी movies को enjoy कर सकते हो, कोई भी दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगा, प्रोसेसर की बात करो तो इस smartphone आपको देखने को मिलेगा Snapdragon 660 का प्रोसेसर जो के बहुत ज़ादा बेटर प्रोसेसर है budget सेग्मेंट के हिसाब से और इस प्रोसेसर के थुरू आप ले पाओगे बहुत ही दमदार gaming experience और किसी भी browsing experience को भी आप बहुत ही आड़ाम सी enjoy कार पाओगे RAM variant की बात करो तो MI A3 के अंदर आपको दो RAM variant देखने को मिलेगा जो कि आप 4GB रेंग 64GB internal storage का base variant और 6GB RAM 128GB का एक और variant आपको देखने को मिलेगा तो overall जो hard hour होने बाले इस smartphone के उपर बहुत ज़्यादा बेटा देखने को मिलेगा price के हिसाब से and camera visualization की बात कर तो इस smartphone में back screen में आपको triple camera setup देखने को मिलेगा यहाँ पर जो primary sensor होने बाले वो भी आपको semi देखने को मिलेगा Redmi Note 7 जैसा and secondary sensor की पात करो तो आपको देखने को मिलेगा 12MP का secondary sensor and 5MP का आपको depth sensing camera देखने को मिलेगा तो overall जो camera का configuration होने वाला है MIA3 के अंदर वो भी बहुत ज़्यादा बेटार होने बाला है जिसके हेल से आप wide angle suit protein mode यहां भी किसी भी काम को बहुत ही आराम से कर पाऊगे and 4K video recording का support भी देखने को मिलेगा इस camera option में तो बहुत ज़्यादा बेटार होने बाला है front side की बात के होगे तो front side में आपको single camera setup देखने को मिलेगा जिसका sensor होने बाले 23MP, aperture होने बाले 1.9 तो low line में जो selfie click होगा बहुत ज़्यादा improve आएगा जिसके अंदर detailing बाले जो feel होगा बहुत ज़्यादा perfect देखने को मिलेगा operating system की बात करूँ तो यह smartphone होगा android one program के साथ launch होगा जो कि smartphone का main highlighting feature है यानि कि smartphone आपको बहुत ही fast fast update देखने को मिलेगा यानि कि यह smartphone होने बहुत ज़्यादा बैटर होने बला है operating system की हिसाब से जिसके अंदर आपको security patch भी बहुत ज़्यादा high level का देखने को मिलेगा तो security के हिसाब से जह smartphone होने बहुत ज़्यादा बेटर होने बाला है और कोई भी आपको custom याई देखने को नहीं मिलेगा यानि कि Google का जो pixel smartphone होता है जिसके अंदर जो interface देखने को मिलता है semi-interface आपको इस smartphone में देखने को मिलेगा बैटरी की बात करूँ तो इस smartphone आपको देंगने को मिलेगा 4500 mAh के एक huge battery इसके साथ आपको कोई भी fast charging feature देंगने को नहीं मिलेगा other feature की बात करूँ जो नीचे में आपको type c port देंगने को मिलेगा और कुछ speaker gill देंगने को मिलेगा तो इस smartphone का प्राइज होना वाले आपको देंगने को मिलेगा approximately 20,000 के अंदर launching rate की बात को तो आपके smartphone में के अंदर देंगने को मिलेगा तो यही है कुछ leaks in rumors iam e.mae 3 के बारे में तो वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना माद भूलना आपने इस चैनल में पहली भड़ा है तो जाकर सब्सक्राइब मरा नोटिक्रिक्रेशन अबेल को दबा दो और उससे पहले आपने मेरे इंस्टागाम या फेस्बूक को फॉलो नहीं किया तो जाकर फॉलो करो लिंक आपको निशे देंगने को मिलेगा तो see you guys in my next studio